हेलो दोस्तों मैं विजे कुमार मातो और आज मैं आप लोग को बताने जा रहा हूं जारखण के जनजातियों द्वारा खाये गए खान पान को कि कौन से जनजाति के लोग किस टाप के खाना खाते हैं तो चलिए वीडियो को एंटक में बने रहिएगा आप लोग को पूरी ज जाती यह तीन बार खाना काते हैं तो सुबा वाले खाने को करते हैं इन लोग बास्क्याक जो दिन में खाते हैं दो पहर में जो खाते हैं उसे उन लोग मजवान के नाम से जानते हैं जो रात में खाते हैं उसे कदोक के नाम से जानते हैं संथालोग का मुख्य भोजन दाक का उरू है इसका मतलब है डालभात एवाम सब्जी है और अनि परमुक भोजन जोंडरा दाका जो की मक्कई की दल्या जो घाटा भी बोलते हैं महुआ भी प्रेम से खा जाता है संथाल मास मचली का भी सेवन करते हैं सुवर एवाम मूर्गी खाना तो आम बात है हड़िया वाल कोदा या मडूगा से बनाया जाता संथालों में साल की पत्या से बनी बीड़ी पीने का प्रचलन है दूसरा नमबर में आ जाता है उराव उराव का मुख्य भोजन दालभात है ये कंद मूल फल फूल कभी सिध कर लेते हैं द्रब खा लेते हैं ये मास मचली का भी सेवन करते हैं घार में बनी हडिया इनका प्रिये पेर ये लोग तंबाकु अभी सेवन करते हैं तिसरा नमबर में आ जाता है मुंडा मुंडाओ का परधान भोजन चावल है संपन मुंडा चावल के साथ दाल भी खाते हैं गरीब मुंडा गोंदली मडवा और मक्कै से काम चलाते हैं मुंडा मुर्गा सुवर आदी का मांस भी खाते हैं रानु एवा महडिया इनका प्रिये पेर हैं चावथा नमबर में आ जाता अपलो का गोंड गोंड अपने भोजन के लिए वनों से प्राप कांध मुल फुल फल एवा मासों पर निर्वर करते हैं गोंड महु महुआ से बनी श्राब का सेवन करते हैं यह महुआ के फल को सुखा कर खाते हैं गोंड में मदीरापन का अत्याधिक परचलन है पाचवा नमबर में आ जाता है चेरो चेरो का मुख्य भोजन भात और दाल है संपन चेरो का नियमित रूप से सबजी खाते हैं क्योंकि अली जीनोरा सावा मडवा कोदो आदी से बने खाद पदार्थ खाते हैं अधिकांस चेरो साकाहरी होते हैं छटा नमर में आ जाता है असूर आरम में असूरों का परमुक अहर कंद मुल फुलफल एव मांस था अस्थाई जीवन अपनाने के बाद असूरों को खानपन में बदलाव आया असूर समन्याता परति दिन दो बार भोजन करते हैं दिन का भोजन को उन्हों लोलो घोटु जमैकु एवम रात के भोजन को छोटु जमैकु कहा जाता है असूरों के भोजन में पिल्था मुलफ पीठा खिचड़ी मखाई का घाटा एवम महुआ का लाटा क की परधानता दूर दिन में असूर महुआ सख्वा फोल एवं पत्तों पर निरवर रहते हैं मासों एवं असूरों को मुर्गा सुवर भैड़ हीरान साहिल के मास अधिक प्रिय नसा के लिए हडिया ताड़ी एवं दारू का सेवन करते हैं जारखन की जनजातियों में सबसे अधिक धुंगरपान करने वाले जन जाते असूर ही है असूर पिका मतलब शक्वा के पत्ते में तंबाको लपेटकर चुरूट की तरह पिये जाने वाला एवं हुपका पीते हैं और खाइने भी खाते हैं सातवा नंबर में आ जाता प्लोका बिरहोर जन जाते जोकी मतलब घुमनतु जीवन जीने वाले विरहोर ता परमुक आहर कंद मुल फुलफल एं अमान से जांगे विरहोरों मतलब जो आस्थाई जो रहते हैं उनका खान पान उल्थो विरहोर से अलग है तो आई होप कि जारकन के जन जातियों के खान पान को आप लोग जान गे अगर जान गया है अगर प्लीज वीडियो को एक लाइक कर देना अगर चानल में ने आगए तो चानल को भी सब्सक्राइब कर देना और जारकन से रिलेटेड वीडियो के नोटिकेशन के लिए इस चैनल का वेल आइकन को भी प्रेस कर देना थाइक्स पर वाकिंग में कर दो